है लो दोस्तों राधी राधी कैसे हैं आप सभी लोग आई होप कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे तो स्वागत है आप सभी का एक और नए ब्लोग में अभी दोस्तों हम आए हुए हैं मार्केट में तेवार का टाइम चल रहा है तो आप सभी लोग तब जानते हैं कोई भी तीज तेवार होता है तो कितनी सारी तैयारिया करनी रहती है और खास कर सौपिंग का तो एक दो दिन पहले से ही काम सुरू हो जाता है और ये सौपिंग जो है दोस्तों को हम जन्माश्ट में के एक दिन पहले करने आये हैं तो देख चकते हैं अभी हम पहुँज गए हैं एक सौप पे और यहां पे खुप सारी लड़ो गुपल की पोसाग जूले और उनके सरंगार की सारी वस्त में मिल रही है और सच बताएं तो आज कल मार्केट का कुछ अलग ही नजा रहा है चारो तरफ यही दुकाने देखने को मिल रही हैं और सब दुकाने जो हैं बहुत ही सुन्दर-सुन्दर पोसागों के साथ सजी हुई है तो यहां पर हमने एक छोटा सा सिंगासन लिया था और कुछ हमने यहां पर पगड़ी ली थी और पोसाग जो है वो हमने घर पे ही तयार कर ली थी खुद से तो पोसाग लेने की जरत नहीं थी और जो भी स्रंगार की वस्त में थी वो भी हमने यहीं से ले ली थी और सच ब भीर देखके बस यही मन हो रहा था कि जल्दी से सौपिंग करके फटा फट घर निकल चले फिलाल जितने भी हमें जरूरत थी चीजे सारी सीजे हमने ले ली थी उसके बाद निकल चुके हैं घर के लिए और ये सौपिंग करते करते बहुत ही जादा टाइम हो गया था वही ल देखिए सुभी लग गई हैं यहाँ पर अपने काम पर और ये क्रिच्छना की प्रेंटिंग बना रही हैं जो कि बहुत ही खुपसूरत है इसके बाद दोस्तों हम मिल रहे हैं आपसे अगले दिन यानि की आज है जन्मास्ट मी और आप सभी लोगों को जन्मास्ट मी की धीर साड़ी सुभ कामना है तो दोस्तों हो चुकी है सुभा और देख सकते हैं आज थोड़े थोड़े से पादल चाय हुए है फिलाल यहाँ पर हमने भी गोई थे रात को ही धेर सारे कपड़े तो यहाँ पर कपड़े सुखा दिये हैं और धूप हलकी हलकी है और हलकी सी बदली भी है तो कभी बदली आ जाती है और कभी धूप आ जाती है तो इसी तरह से सूर्य भगवान जो है वो छुपा छुपाई का खेल जैसा खेल रहे हैं चलिए कोई नहीं फिलाल हमने कपड़े अपने यहां पे सुखा दिये हैं उसके बाद लग गए हैं सफाई पे और कमरे की सफाई जो है वो एक दिन पहले ही कर ली थी बाहर की रह गई दोस्तों कोई भी तीज तिवार आता है बिना सफाई के ऐसा लगदाए कि इसा हुआ ही नहीं है सबसे पहला जो काम होता है वह सफाई का ही होता है जब साबस अच्छे से हो जाती है तो बाकि के काम भी करते हूं अच्छा लगता है और झेसे ही साव सफाई का काम कम्प्लीट हो पाया था कि वैसे ही सुरू हो गई थी जोरो वाली बारच और हल्की सी बदली ही थी पता भी नहीं चला कि कब सुरू हो गई तो जितने भी हमारे कपड़े पड़े थे वह दुबारा से फिर से सारे घीले हो गए तो फिलाल दोस्तो अभी हो चुकी है साम और यहां पे देख सकते हैं सजावड का काम जो है वो शुरू हो चुका है और मंडप है जो वो बहुत ही खुब सुरत सजाया गया है सबी लोग लगे हुए हैं और हम आगे हैं थोड़ा सा मार्केट हमारे घर के पास में बेकरी की सौप है तो वहीं पर आये हैं कीक तो नहीं लिया है लेकिन यहां पर हमने मोती चूर के लडू ले लिये हैं क्योंकि केक जो है थोड़ा सा डाउट था पतानी कैसा हो तो केक हम घर पे ही बनाएंगे और लड़ू लेकर जा रहे हैं घर इसके बाद दोस्तों यहां पे हम फुला रहे हैं बलून क्योंकि सारी सजावट तो हो चुकी थी लगबग और बलून्स जो है वो रहे गए थे तो यहां पे हम मसीन से फुलाते जा रहे थे बलून्स और सीतल जो है वो लगाती जा रही थी और इस पंप से फुलाने में ज्यादा कोई मेहनत भी नहीं लगती है और काम जहें वो जल्दी भी हो जाता है इसके बाद थोड़े जो बचे हुए बलूज थे उनको हमने सेलो टेप की हेल्फ से दिवाल में ही चिपका दिया था जगे जगे पे त खंद के दत्ती फूल जो है वह बहुती जादा रखे थे तोंने सचा थोड़े से आर भी यूज़ कर लेते हैं तो हमने थोड़े से यहाँ पर और भी ज्यादा बिच्छा दिया हुए एक जगे से हल्का सा तिरस्चा हो रहा था तो उसको हमने यहां पर सही कर दिया तो सजावट का काम दोस्तों वो पूरा कम्प्लीट हो चुका है और जुला भी बहुत ही सुन्दर लगने लग गया है इसके बाद दोस्तों हम आ चुके हैं किचन में क्योंकि हमें बनाना था यहां पे केक लड़ो गुपाल के लिए और यह केक जो है बहुत ही सिंपल तरीके से बना रहे हैं पिछली जन्माश्टमी पे भी हमने इसी तरह से केक बनाया था और बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनात हैं तो यह जो केक है सूजी और आटे का है और उपर से हमने इसमें थोड़ी से सूखी मेवे डालनी है जो भी हमारे पास रखे हुए थे और इस केक को दोस्तों हम कढ़ाई में बनाएंगे क्योंकि हमारे पास ओवन तो है नहीं तो कढ़ाई में हमने एक स्टेंड रख लिया था और उसी पर इस मिक्चर को रख दिया है और उसके बाद इसको अच्छे से ढख देंगे और यह केक जो है लगबग एक घंटे तक धिमी धिमी आँच में पका था उसके बाद बहुत ही अच्छा केक बनके तयार हो गया था तो दोस्तों हमारी सारी तयारियां हो गई थी उसके बाद हम भी हो गए हैं थोड़ा सा तयार आखिरकार हमारे बाल गुपाल का जनम दिन है तो थोड़ा सा तयार होना तो पनता ही है तो हमने यहाँ पे कॉटन की सारी पहन लिए क्योंकि आज बहुत ही ज़्यादा उमस है दोपहर में तो बारिस होई थी लेकिन इस टाइम जो है बहुत ही ज़्यादा गर्मी हो रही थी तो दोस्तों सारी तयारिया करते करते पता ही नहीं चला और बज गया है बारा तो यहाँ पे सबसे पहले लड़ो गुपाल का पंचा मृत अब से कराया गया है उसके बाद इनको पोसाग धारण करवा दी गई है इसके बाद जो भी साज स्रंगार होता है वो यहाँ पे कुंजू और माधो का स्रंगार किया जा रहा है और देख सकते हैं इस स्रंगार में कुंजू और माधो कितने प्यारे लग रहे हैं इसके बाद यहाँ पे दरपड दिखा दिया गया है कान्हा को और दोनों लोगों क दिनी जाया लिकल लिट्वे साठोघ को और हैं इसे बाद जो भी फन फरूट थे वह चड़ा दियेगे और केक का ताइम हो चुका है तो सबसे पहले कप केग काट दिया गिया है कुंज उसके बाद दोनों लोगों को यहां पे केग किला दिया गिया और सच बताएं तो केग जो बहुत ही अच्छा लग रहा था दिखने में I hope कि हमारे कुंजो और माध्रों लोगों को केग बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा और जो भी यहा यहां पर खिला दी गई उसके बाद पानी पिला दिया गया है इसके बाद टाइम हो गया है आरती करने का तो यहां पर सबसे पहले जूले में बिठा लिया गया है कुंजु और माधो को उसके बाद यहां पर की जा रही है आरती और आरती के साथ साथ यहां पे हो रही है फूलों की बरसाथ तो देख सकते हैं आरती के बाद यहां पे आरती को धुपा दिया गया है और उसके बाद आ गई है बारी जूला जुलाने की तो यहां पे कुंजु और वादो दोनों लोगों को अच्छे से जूला जुलाया जा और देख सकते हैं कितने प्यारे लग रहे हैं जूले में दोनों लोग और इसी के साथ साथ दोस्तों यहां पे बारी बारी से सभी लोग जूला जूलाते जा रहे थे और देख सकते हैं हमारे बाकी भीहारी कितना ज़्यादा मुस्कूरा रहे हैं और साथी साथ हमारी भी बा को उसके बाद दोस्तों हम सभी लोगों ने यहां पर प्रसाद विद्रण कर दिया था सभी को और सभी लोगों ने अपना वरत खोल लिया था उसके बाद यहां पर हमारे कृस्णा का चल रहा था थोड़ा सा फोटो सूट इसी फोटो सूट के साथ साथ दोस्तों टाइम हो रहा था दोनों लोगों को सेयन कराने का क्योंकि काफी ज़्यादा टाइम हो चुका था तो यहां पर दोनों लोगों का स्रेंगार उतार दिया गया उसके बाद यहां पर थबकी दे दे के प्यार से सुलाया जा रहा है और पहले तो कहरे थे कि बेट पर सुलाने को लेकिन बाद में सुभी ने पतानी क्या ही सुभी के मन में आया कि उन्होंने जूले में ही सुला दिया ऐसा मानों की जूले में ही सोना चाहते हो तो यहां प अगले ब्लॉग में तब तक के लिए राधी राधी